नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी होंगे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित। प्रधानमंत्री कार्यालय से रविवार को जारी एक विज्ञप्ति में कहा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1 अगस्त को महाराष्ट्र के पुणे का दौरा करेंगे, जिस दौरान वह विभिन्न विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। बयान के अनुसार बाद में प्रधानमंत्री को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। बता दें, यह पुरस्कार लोकमान्य तिलक की विरासत का सम्मान करने के लिए उन्नीस सौ तिरासी में तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट द्वारा गठित किया गया था। यह पुरस्कार उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने राष्ट्र की प्रगति और विकास के लिए काम किया है और जिनके योगदान को केवल उल्लेखनीय और असाधारण के रूप में देखा जा सकता है। यह हर साल 1 अगस्त लोकमान्य तिलक की पुण्यतिथि पर प्रस्तुत किया जाता है। बयान में बताया गया है कि सुबह करीब 11 बजे प्रधानमंत्री दगड़ू सेठ मंदिर में दर्शन और पूजा करेंगे। वहीं सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर उन्हें लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इसके बाद दोपहर बारह पैंतालीस पर प्रधानमंत्री मेट्रो ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर उद्घाटन करेंगे। पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा में कठिन सवालों ने उलझाया। सहायक अध्यापकों के लिए आयोजित आकलन परीक्षा में कठिन सवालों ने परीक्षार्थियों को उलझाया। खासकर गणित के सवालों ने सहायक अध्यापकों को परेशान किया। कठिन सवालों की वजह से सहायक अध्यापक संघ ने विरोध किया है। Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ ने विरोध करते हुए कहा है कि जैक एवं राज्य के शिक्षा अधिकारियों का इरादा सामने आ गया है। कई बार मांगने पर सिलेबस एवं मॉडल प्रश्न सहायक अध्यापकों को नहीं दिया गया। अधिकारियों ने परीक्षार्थियों के साथ धोखा किया। पहली से पांचवीं में पढ़ाने वाले सहायक अध्यापकों से पूछे गए इंजीनियरिंग के सवाल जेपीएससी से भी कठिन पूछे गए। वहीं Jharkhand राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ जल्द ही राज्य स्तरीय बैठक कर जैक एवं सरकार के विरोध की रणनीति बनाएगा। विरोध करने वालों में प्रदेश अध्यक्ष सिद्दीक शेख, जिला अध्यक्ष अशोक चक्रवर्ती, नीलम्बर रजवार, रमेश सिंह, छोटन राम, चंदन मोदक शामिल हैं। मुहर्रम जुलूस में राष्ट्रीय ध्वज से छेड़छाड़, 12 नामजद सहित 50 अज्ञात पर एफआईआर। Jharkhand के पलामू में मुहर्रम जुलूस के दौरान राष्ट्रीय ध्वज के साथ छेड़छाड़ की गई। इस मामले में 12 नामजद सहित 50 अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। एफआईआर दर्ज होने के बाद सभी आरोपी फरार हो गए हैं। पुलिस सभी की तलाश के लिए छापेमारी कर रही है। बता दें कि मुहर्रम के जुलूस के दौरान कथित रूप से राष्ट्रीय ध्वज के साथ छेड़छाड़ के मामले में 12 नामजद समेत 50 अज्ञात लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया गया। सभी के खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ बीस बी राष्ट्रीय ध्वज के अपमान से जुड़ी हुई धाराओं में एफआईआर दर्ज किया गया है। एफआईआर दर्ज होने के बाद नामजद आरोपी फरार हो गए हैं।
नियुक्ति के नाम पर युवाओं को ठग रही Jharkhand सरकार, बीजेपी। भाजपा युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष किसलय तिवारी ने Hemant सरकार पर राज्य के युवाओं को ठगने का आरोप लगाया है। प्रदेश मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किसलय ने कहा है कि झामुमो ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में पाँच लाख युवाओं को नौकरी देने का वादा किया था। नौकरी नहीं देने पर बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था। झामुमो की सरकार बनी, हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री भी बने, लेकिन वह वादा पूरा नहीं हुआ। अब एक बार फिर शिक्षक नियुक्ति के नाम पर मुख्यमंत्री ने युवाओं को धोखा देने का काम शुरू किया है। छब्बीस हजार एक पदों पर शिक्षक की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हुआ। विज्ञापन में राज्य के लाखों युवाओं का भविष्य अंधकार में दिख रहा है। Jharkhand में जे टेट की परीक्षा 2016 के बाद नहीं हुई। ऐसे में 2016 से 23 के बीच करीब दो लाख पचहत्तर हजार स्टूडेंट बीएड की परीक्षा पास कर चुके। उन युवाओं को अपने भविष्य की चिंता सता रही है। माओवादी संगठन जेजेएमपी सब जोनल कमांडर मनोज परहिया गिरफ्तार। गढ़वा के रंका अनुमंडल क्षेत्र के रमकंडा और भंडरिया थाना क्षेत्र में आतंक का पर्याय बन चुके प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के सब जोनल कमांडर मनोज परहिया को डीएसपी संतोष कुमार के नेतृत्व में विशेष अभियान चलाकर रमकंडा पुलिस ने रविवार को पटसर जंगल से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस संबंध में पुलिस उपाधीक्षक संतोष कुमार ने रविवार को रंका थाना में आयोजित पत्रकार वार्ता के दौरान जानकारी देते हुए कहा है कि पुलिस अधीक्षक अंजनी कुमार झा को रमकंडा थाना क्षेत्र के चेटे पटसर जंगल में शनिवार की देर रात प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेजेएमपी का पाँच लाख का इनामी सब जोनल कमांडर मनोज परहिया के अपने अन्य साथियों के इंतजार में रुके होने की सूचना मिली थी। Ranchi में छः व सात सितंबर को मनेगा श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव। श्री कृष्ण जन्माष्टमी समिति की ओर से Ranchi के अल्बर्ट एक्का चौक पर छः व सात सितंबर को श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जाएगा। पहले दिन छः सितंबर को झांकी प्रतियोगिता के साथ महोत्सव का उद्घाटन किया जाएगा। वहीं अपराह्न तीन बजे से श्री कृष्ण के बाल रूप की झांकी यानी बाल गोपाल सज्जाओ प्रतियोगिता व झांकी प्रतियोगिता का आयोजन होगा। दूसरे दिन सात सितंबर को संध्या पाँच बजे से अमृत दही हांडी फोड़ प्रतियोगिता सह भजन संध्या सहित नृत्य नाटिका का भव्य आयोजन किया जाएगा। श्री कृष्ण जन्मोत्सव समिति Ranchi के संरक्षक सांसद संजय सेठ, विधायक सीपी सिंह व पूर्व राज्यसभा सांसद अजय मारू ने प्रेस को संबोधित करते हुए अपर बाजार के महेश्वरी भवन में रविवार को यह जानकारी दी है। Jharkhand इंडिया की पहली बैठक के बैनर से लालू नीतीश की तस्वीर गायब। Jharkhand इंडिया की दलों की पहली बैठक रविवार को आयोजित की गई। बैठक में तमाम मुद्दों पर चर्चा की गई, लेकिन सभी की नजरें बैठक से हटकर Jharkhand इंडिया की पहली बैठक के लिए बनाए गए बैनर पर चली गई। इस बैठक में सभी नेताओं की तस्वीर थी, लेकिन जिस नेता के कारण विपक्षी इंडिया की रूपरेखा तैयार हुई, जिसके कारण सभी विपक्षी पार्टियां बीजेपी और एनडीए के खिलाफ एकजुट हो गई, उसी नेता की तस्वीर बैनर से गायब थी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को Jharkhand इंडिया के बैनर में जगह नहीं मिली। इसके साथ ही लालू यादव की तस्वीर भी बैनर में नहीं दिखी।
मौसम विभाग का ऑरेंज अलर्ट जारी। Jharkhand में मानसून ने इस साल भी अब तक दगेबाजी की है। राज्य में अब तक सिर्फ छियालीस फीसदी बारिश ही हुई है। ऐसे में किसानों को एक बार फिर से सूखे का डर सता रहा है। मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य भर में 30 जुलाई तक राज्य में चार सौ निन्यानवे पॉइंट तीन मिलीमीटर की जगह मात्र दो सौ सड़सठ पॉइंट सात मिलीमीटर वर्षा हुई है। राज्य में साहेबगंज को छोड़कर बाकी सभी तेईस जिलों में सामान्य से कम वर्षा हुई है। अब चतरा, लोहरदगा, गिरिडीह, धनबाद और जामताड़ा की स्थिति सबसे ज़्यादा खराब है, जहां सामान्य से उनहत्तर प्रतिशत कम वर्षा हुई है। वहीं मौसम केंद्र ने कल राज्य भर में गर्जन के साथ साथ मध्य दर्जे की वर्षा होगी और गढ़वा जिले में कल भारी वर्षा को लेकर ऑरेंज अलर्ट तथा राज्य भर में येलो अलर्ट जारी किया है। मणिपुर घटना के विरोध में Jharkhand इंडिया के विधायक करेंगे धरना प्रदर्शन। Jharkhand कांग्रेस के संयोजन में Jharkhand इंडिया में शामिल दलों की पहली बैठक मणिपुर की जातीय हिंसा पर केंद्रित रही। बैठक में सर्वसम्मति से यह फैसला लिया गया कि इंडिया में शामिल दल एकजुट होकर राजभवन और विधानसभा से लेकर हर जिले में धरना प्रदर्शन करेंगे। बैठक में यह भी फैसला लिया गया कि 31 जुलाई को मणिपुर के मुद्दे पर विधानसभा के गेट नंबर तीन पर इंडिया दलों के विधायक प्रदर्शन करेंगे, जबकि 1 अगस्त को राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन होगा। अपनी मांगों को लेकर आर पार के मूड में कुर्मी समाज। कुर्मी विकास मोर्चा के बैनर तले केंद्रीय अध्यक्ष शीतल ओहदार की अध्यक्षता में राजधानी Ranchi के स्थानीय होटल में आवश्यक बैठक की गई। Jharkhand से केंद्रीय समिति और जिला समिति के मुख्य कार्यकर्ता शामिल हुए। बैठक में कुर्मी को अनुसूचित जनजाति के सूची में शामिल करने के लिए जोरदार आंदोलन करने की रणनीति बनाई गई। इस रणनीति के तहत 20 सितंबर को बंगाल की तर्ज पर अनिश्चितकालीन रेल टेक्का किया जाएगा। सी टेट पास युवाओं को शिक्षक नियुक्ति में अवसर देने की मांग। भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष किशलय तिवारी ने Hemant सरकार पर निशाना साधा है। कहा है कि शिक्षक नियुक्ति के नाम पर यह सरकार युवाओं को ठग रही है। उन्होंने Hemant सरकार से सी टेट पास आदिवासी मूलवासी बेरोजगारों को शिक्षक नियुक्ति में अवसर देने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि जेएमएम ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में पाँच लाख युवाओं को नौकरी देने का वादा किया था। वहीं नौकरी नहीं देने पर बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था। जेएमएम की सरकार बनी, Hemant सोरेन सीएम भी बने, लेकिन यह वादा आज तक अधूरा रह गया। बच्चों के अधिकारों की हर हाल में हो रक्षा। महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री डॉक्टर मुंजपरा महेंद्र भाई ने कहा है कि किशोर न्याय अधिनियम 2015 को 2021 में संशोधित किया गया था, जिसने देश भर में बाल संरक्षण प्रणाली को मानकीकृत किया है। इस प्रकार सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि बच्चों के अधिकारों की रक्षा की जाए और देश के हर कोने में बच्चों के कल्याण के लिए कदम उठाए जाएं। भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने Ranchi के सीसीएल के सभागार में बाल संरक्षण, बाल सुरक्षा और बाल कल्याण पर एक दिवसीय क्षेत्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया है। इनमें चार राज्यों पश्चिम बंगाल, बिहार, Jharkhand एवं उड़ीसा के प्रतिनिधि शामिल थे।
हरा सोना की पैदावार में लगे पूर्वी सिंहभूम के किसान। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत बहरागोड़ा, चकुलिया और बरसोल का बांस देश भर में अपनी गुणवत्ता और टिकापन के लिए मशहूर है। हर साल ट्रकों में भरकर यहाँ का बांस देश के कोने कोने में भेजा जाता है। बहरागोड़ा की बड़ी आबादी बांस के व्यवसाय पर निर्भर है। चकुलिया व बहरागोड़ा प्रखंड के बांस किसान खुश हैं। इस साल काफ़ी संख्या में बांस के कोपले निकले हैं। बता दें कि पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत चकुलिया, बहरागोड़ा और बरसोल में बांस की व्यापक पैमाने पर खेती होती है। बांस की खेती में नकदी फसल वाली सारी खूबियां मौजूद हैं। साल के नौ महीने लोग बांस को बेचते हैं। वहीं दो से तीन साल में बांस के पौधे तैयार भी हो जाते हैं। सहायक शिक्षक आकलन परीक्षा में बिहार का फर्जी अभ्यर्थी कोडरमा में धराया। जैक द्वारा आयोजित सहायक अध्यापक आकलन लेवल वन व लेवल टू की परीक्षा का आयोजन रविवार को हुआ। इस दौरान कोडरमा में परीक्षार्थी की जगह परीक्षा दे रहे एक मुन्ना भाई को रंगे हाथ पकड़ा गया। केंद्राधीक्षक के आवेदन के बाद पुलिस ने फर्जी अभ्यर्थी को गिरफ्तार किया है। थाना प्रभारी द्वारिका राम ने फर्जी अभ्यर्थी की गिरफ्तारी की बात कही। बता दें कि रविवार को सहायक अध्यापक आकलन परीक्षा 2023 के लेवल वन और लेवल टू के लिए कोडरमा जिले में दो परीक्षा केंद्र बनाए गए थे, जिसमें जेजे कॉलेज के परीक्षा केंद्र में फर्जी तरीके से परीक्षा देता एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार आरोपी बिहार के गया निवासी पिंटू प्रसाद बताया जाता है। पारा शिक्षकों में आक्रोश, कहा आकलन परीक्षा नहीं लिया गया सुपर टेट। Jharkhand के प्रशिक्षित सहायक अध्यापकों की पहली आकलन परीक्षा रविवार को संपन्न हो गई। राज्य के इक्यासी केंद्रों में हुई परीक्षा में तैंतालीस हजार दो सौ तिहत्तर पारा शिक्षकों में से चालीस हजार आठ सौ पैंतालीस शामिल हुए। वहीं चौबीस सौ अट्ठाईस गैर हाजिर रहे। हालांकि यह परीक्षा देने के बाद उनमें रोष दिखा। पारा शिक्षकों ने पूछे गए प्रश्नों पर सवाल उठाए। कोई इसे इंजीनियरिंग से कठिन तो कोई जेपीएससी जेएसएससी स्तर की परीक्षा बता रहा है। वहीं कोई इसे शिक्षक पात्रता परीक्षा से कठिन सुपर टेट बता रहा है। बता दें, सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के लातेहार के महासचिव अनूप कुमार ने जैक द्वारा प्रश्न का स्तर कठिन रखने पर नाराजगी जताई। कहा कि 20 साल से प्राइमरी का शिक्षा देने वाले शिक्षकों से मैट्रिक स्नातक स्तर का प्रश्न पूछना कहाँ तक उचित है। धन्यवाद।